आज हम सीखेंगे सीधा समानुपात अमित ने 20 रुपय में 2 चॉकलेट खरी दी और नीशा ने 40 रुपय में 4 चॉकलेट खरी दी क्या आप बता सकते हैं किसकी चॉकलेट महेंगी थी? सोचिए सोचिए चलिए हम बताते हैं हम कह सकते हैं कि अमित द्वारा खरीदी गई चॉकलेट की संख्या और नीशा द्वारा खरीदी गई चॉकलेट की संख्या का अनुपात दो अनुपात चार यानि एक अनुपात दो है इसी तरह उनके मूल्यों का अनुपात यानि रेशो बीज अनुपात चालीस यानि एक अनुपात दो है इससे यह ग्यात होता है कि चौकलेट की संख्या दो गुना हुई है इसी तरह उनका मूल्य भी दो गुना हुआ है इस तरह से यहां चौकलेट का मूल्य उनकी संख्या पर निर्भर है हम कह सकते हैं कि यहां चौकलेट की संख्या का अनुपात और उनके मूल्यों का अनुपात समान है इस तरह से यदि दो अनुपात समान हैं तो वे समानुपात यानि प्रपोर्शन में होते हैं अनुपातों में समानता दर्शाने के लिए इस चिन्न का या इस चिन्न का प्रयोक करते हैं चुकि यहां समानुपात की स्थिती है इसलिए हम कह सकते हैं कि अमित और निशा दोनों के लिए चॉकलेट का मूल्य समान था यानि किसी की भी चॉकलेट महेंगी नहीं थी कई बार हमारे सामने ऐसे स्थितियां आती है जब एक राशी यानि कॉंटिटी के बढ़ने से दूसरी भी बढ़ती है जैसे यदि चॉकलेट के संख्या में वृध्धी होती है तो अवश्य उनके मूल्य में भी वृध्धी होगी लेकिन प्रत्येक स्थिती में चॉकलेट के संख्या का अनुपात और उनके मूल्यों का अनुपात समान होगा यदि इस प्रकार एक राशी X में वृद्धी होने पर दूसरी राशी Y में इस प्रकार वृद्धी हो कि अनुपात X बटे Y में कोई पदलाव नहीं हो तो हम कह सकते हैं कि X और Y में सीधा या प्रत्यक्ष समानुपात यानि डारेक्ट प्रपोर्शन है ऐसी स्थिती में X बटे Y एक अचर यानि कॉंस्टेंट होता है चलिए इसे K माने जहां K एक धनात्मक संख्या यानि पॉजिटिव नंबर है ऐसी स्थिती में X के गुणा Y होता है सीधे अनुपात की स्थिती में यदि X के मान X1, X2, X3 इत्यादी हो और संगत Y के मान क्रमशह Y1, Y2, Y3 इत्यादी हो तो हम लिख सकते हैं X1 बटे Y1 बराबर X2 बटे Y2 बराबर X3 इत्यादी बराबर K इससे यह ग्यात होता है कि ऐसी स्थिती में दोनु राशिया सीधे विजरन करती है यानि कि अनुक्रमानुपाती यानि डारेकली प्रपोर्शनल है जिसे हम इस प्रकार दर्शाते हैं इस संकेत का अर्थ है के समानुपाती है इस तरह से इस कथन को हम पढ़ते हैं X, Y के समानुपाती है जैसे इस स्थिती में चोकलेट की संख्या चोकलेट के मूल्य से समानुपाती है अब चलिए कुछ स्थितियों में सीधा समानुपात और अच्छे से समझें एक मशीन एक दिन में कुछ वस्तुएं बनाती है यदि हम मशीनों की संख्या बढ़ाएं तो बनने वाली वस्तुओं की संख्या पर क्या प्रभाव होगा? सोचिए सोचिए बिल्कुल सही यहां मशीनों की संख्या जिस अनुपात में बढ़ेगी या कम होगी उसी अनुपात में वस्तूओं की संख्या भी बढ़ेगी या कम होगी इसलिए हम कह सकते हैं कि मशीनों की संख्या और बनने वाली वस्तूओं की संख्या में सीधा समानुपात है क्या दीवार का शेत्रफल और उसे पेंट करने के लिए रंग की आवश्यक मात्रा में भी सीधा समानुपात है? सोचिए सोचिए बिल्कुल सही, हमें दीवार की शेत्रफल के अनुसार रंग की मात्रा आवश्यक होगी यानि की जिस अनुपात से शेत्रफल बढ़ेगा या घटेगा, उसी अनुपात से रंग की मात्रा भी बढ़ेगी या घटेगी इसलिए दीवार का शेत्रफल और उसे पेंट करने के लिए रंग की अवश्यक मात्रा में भी सीधा समानुपात है एक निश्चित काम के लिए क्या मजदूरों की संख्या और समय में भी सीधा समानुपात है? सोचिए, सोचिए बिल्कुल सही इन में सीधा समानुपात नहीं हो सकता क्योंकि यदि मजदूरों की संख्या बढ़ती है तो समय कम लगेगा जबकि यदि मजदूरों की संख्या खटती है तो समय अधिक लगेगा ऐसे स्थिती में सीधा समानुपात नहीं होता बलकि प्रतिलों समानुपात यानि इन्वर्स प्रपोर्शन होता है जिसे हम अगले वीडियो में अच्छे से समझेंगे तो आज हमने सीधा समानुपात के बारे में जाना अगले वीडियो में इनसे जुड़े कुछ मज़ेदार उदाहरन देखेंगे झाले प्रतिलों समानुपात के बारे में जाना